सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी दुआओं से मैं भी अच्छा हूं। दोस्तों deled प्रथम सेमेस्टर का पेपर चल रहा है। इससे पहले जो आप लोगों का फर्स्ट पेपर जो बाल विकास का हुआ है, उस पेपर के सोल्यूशन को मैंने कंप्लीट आप लोगों को कराया हुआ है। अब आपका दोस्तों सेकेंड जो पेपर है शिक्षण अधिगम के सिद्धांत, इस पेपर के सोल्यूशन को मैं आप लोगों को कराने वाला हूँ। इससे पहले दोस्तों शुरू करने से पहले चैनल पे आप सभी नए होइएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, जरूर आप लोगों को पसंद आएगा। पहला जो दोस्तों आप लोगों का क्वेश्चन है आप लोगों का कि ब्लूम के अनुसार शिक्षण के उद्देश्य हैं दोस्तों। तो ब्लूम के अनुसार ज्ञानात्मक उद्देश्य, भावात्मक उद्देश्य, क्रियात्मक उद्देश्य। तो आप लोगों का राइट जो आंसर हो जाएगा दोस्तों उपर्युक्त सभी हो जाएगा। अगला है कि सा विद्या या विमुक्तये शिक्षा का उद्देश्य किस विचारधारा का मानना है दोस्तों? तो ये किसका मानना है दोस्तों? आदर्शवादी। क्या दोस्तों? आदर्शवादी विचारधारा का मानना है। अगला है कि गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों, गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित शिक्षण सूत्र है दोस्तों। तो गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित जो शिक्षण सूत्र है दोस्तों, पूर्ण से अंश, क्या है दोस्तों? पूर्ण से अंश की ओर है। अगला है दोस्तों आप लोगों का शिक्षण एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है, यह किसका कथन है दोस्तों? तो यह आप लोगों का जॉन डीवी का कथन है दोस्तों। किसका है? जॉन डीवी ने कहा था कि शिक्षण एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है। अगला है कि संप्रेषण शब्द की उत्पत्ति किस लैटिन शब्द से हुई है दोस्तों? तो कम्युनिस, क्या है? कम्युनिस शब्द से हुई है। अगला दोस्तों संप्रेषण के प्रकार दोस्तों, क्या है कि संप्रेषण के प्रकार आपका दोस्तों, तो संप्रेषण दो प्रकार का दोस्तों, एक शाब्दिक और अशाब्दिक दोस्तों। तो आप लोगों का राइट आंसर जो हो जाएगा आपका दो पे चला जाएगा। अगला दोस्तों प्रोजेक्ट पद्धति के जन्मदाता दोस्तों, तो प्रोजेक्ट पद्धति के जो जन्मदाता हैं दोस्तों आप लोगों का हो जाएगा किल पैट्रिक। कौन हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का? किल पैट्रिक हो जाएगा। अगला है दोस्तों आप लोगों का निम्न में से शिक्षण का सामान्य सिद्धांत नहीं है दोस्तों। तो इसका जो आप लोगों का राइट आंसर हो जाना चाहिए दोस्तों आ, आपका शिक्षण क्रियाशीलता का सिद्धांत, रुचि का सिद्धांत, नियोजन का सिद्धांत, परिमाण का सिद्धांत, आई थिंक दोस्तों आप लोगों का नहीं होना चाहिए दोस्तों। कमेंट करके आप जरूर बताइएगा कि कौन सा आपका होगा। अगला दोस्तों कल्पना एवं तर्क शक्ति का विकास किस शिक्षण प्रविधि के माध्यम से करते हैं दोस्तों? तो ये आप लोगों का प्रश्नोत्तरी, कौन सा दोस्तों आप लोगों का? प्रश्नोत्तरी शिक्षण विधि के द्वारा। अगला है सुकराती प्रविधि किसे कहते हैं दोस्तों? तो प्रश्नोत्तरी प्रविधि को ही सुकराती प्रविधि कहा जाता है दोस्तों। तो आप लोगों का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? तीसरा हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन है कि शिक्षक केंद्रित शिक्षण में शिक्षा का केंद्र बिंदु होता है, तो इसका जो आप लोगों का राइट जो आंसर चला जाएगा आपका क्या हो जाएगा आपका? विद्यार्थी होता है।
अगला है, नहीं दोस्तों आपका शिक्षक केंद्रित है ना, तो इसमें आप लोगों का आई थिंक शिक्षक केंद्रित शिक्षण में शिक्षा का केंद्र बिंदु, शिक्षक केंद्रित शिक्षण में दोस्तों बाल केंद्रित शिक्षण नहीं है दोस्तों, यहाँ शिक्षक केंद्रित शिक्षण में है, तो आप लोगों का आई थिंक शिक्षक ही होना चाहिए दोस्तों। कमेंट करके जरूर बताइएगा इसका, क्योंकि शिक्षक केंद्रित है बाल केंद्रित नहीं है, तो इसमें शिक्षक ही होना चाहिए। अगला दोस्तों, सूक्ष्म शिक्षण पद्धति के जन्मदाता। तो दोस्तों सूक्ष्म शिक्षण पद्धति के जो जन्मदाता डी एल एन थे। कौन था दोस्तों? डी एल एन थे दोस्तों। अगला है कि पाठ प्रस्तावना कौशल का आधार बिंदु। क्या दोस्तों? पाठ प्रस्तावना कौशल का आधार बिंदु क्या होगा दोस्तों आप लोगों का? पूर्व ज्ञान है दोस्तों। अगला है कि व्याख्यान विधि में छात्र बने रहते हैं दोस्तों। तो व्याख्यान विधि अगर होगा तो छात्र क्या रहेंगे? निष्क्रिय रहेंगे, क्योंकि इसमें टीचर भाषण के माध्यम से वो चीज़ें बताते रहते हैं, तो आप लोगों का ये निष्क्रिय रहेंगे दोस्तों। अगला है अधिगम का अर्थ। दोस्तों अधिगम का अर्थ क्या होता है? ये अधिगम एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, तो व्यक्ति कुछ ना कुछ सीखता ही रहता है, तो सीखेगा भी, लक्ष्य की भी प्राप्ति करेगा और व्यवहार भी करना सीखेगा। तो आई थिंक इसका आप लोगों का क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा दोस्तों। अगला है कि संप्रेषण की एक परिभाषा लिखिए दोस्तों। तो आप सीधे बोल सकते हैं दोस्तों कि संप्रेषण क्या है दोस्तों? दो व्यक्तियों के बीच क्या है, सूचनाओं का आदान प्रदान, वार्तालाप। तो ये आप इसके माध्यम अपने तरीके से लिख सकते हैं। संप्रेषण के प्रमुख घटक कौन कौन से हैं दोस्तों? आपका प्रेषक हो जाएगा, संदेश हो जाएगा, माध्यम, प्रतिपुष्टि, प्रापक और प्रतिक्रिया आप लोगों का हो जाएगा। शिक्षण में अभिप्रेरणा के सिद्धांतों का क्या अभिप्राय है दोस्तों? तो बोल सकते हैं दोस्तों कि अभिप्रेरणा के सिद्धांतों का क्या अभिप्राय है दोस्तों? तो मनुष्य का जो व्यवहार होता है दोस्तों, उसकी मूल प्रवृत्तियों पर क्या होता है आप लोगों का आधारित होता है दोस्तों। क्या होता है कि मनुष्य का जो व्यवहार होता है उसकी मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होता है। इस मूल प्रवृत्तियों के पीछे जो छिपे संवेग होते हैं दोस्तों, को किसी कार्य को करने के लिए क्या करते हैं, प्रेरित करते हैं दोस्तों। तो ये अभिप्रेरणा के सिद्धांतों में ही पूछा है, तो मैकडूगल ने चौदह मूल प्रवृत्तियों के इसी के बारे में आप लोगों को बताया है। अगला, शिक्षण के किन्हीं दो शिक्षण सूत्रों को लिखिए दोस्तों। आप बोल सकते हैं ज्ञात से अज्ञात की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, सटल सरल से जटिल की ओर। ये आप लोगों के सभी शिक्षण सूत्र हैं दोस्तों। प्रशिक्षण से क्या अभिप्राय है? क्या दोस्तों प्रशिक्षण से आपका क्या अभिप्राय है, आपका प्रश्न पूछा है दोस्तों। तो हम बोल सकते हैं दोस्तों प्रशिक्षण का जो अर्थ है अपने आप को या किसी दूसरे को ऐसी शिक्षा देना। प्रशिक्षण के बारे में आप बोल सकते हैं कि अपने आप को या किसी दूसरे को ऐसी शिक्षा देना या उसके अंदर कौशल विकसित करना जिसे किसी विशेष कार्य में वो क्या करे, उसके अंदर प्रवीणता आ जाए, तो वो आप लोगों का हो जाएगा दोस्तों। अगला है पुनर्बलन कितने प्रकार का होता है दोस्तों? तो दो प्रकार का होता है, एक धनात्मक पुनर्बलन और दूसरा ऋणात्मक पुनर्बलन। अगला है दोस्तों अपेक्षित अधिगम शब्द का शाब्दिक अर्थ बताइए दोस्तों। तो आप बोल सकते हैं दोस्तों कि अपेक्षित जो अधिगम होता है दोस्तों वो अधिगम केवल मात्र से उत्पन्न नहीं होता है दोस्तों। इसमें उन मूलभूत पहलुओं को सावधानी पूर्वक मतलब उन मूलभूत पहलुओं का सावधानी पूर्वक मूल्यांकन किया गया जाता है जिससे दोस्तों हासिल किया जाना चाहिए। तो ये आप बोल सकते हैं दोस्तों। बाल केंद्रित शिक्षण की कोई दो विशेषताएं लिखिए दोस्तों। तो बाल केंद्रित शिक्षण की कोई दो विशेषताएं दोस्तों आ, आप बोल सकते हैं दोस्तों कि बच यह बच्चों के दोस्तों प्रदर्शन आधारित लक्ष्यों के बजाय पूर्णता पर ध्यान के लिए प्रोत्साहित करेगा। बाल शिक्षित जो शिक्षण होता है दोस्तों, पहला दोस्तों कि उसके बालक के अंदर आंतरिक अभिप्रेरणा दोस्तों इससे बढ़ती है और यह बच्चों को प्रदर्शन आधारित लक्ष्यों के बजाय निपुणता पर ध्यान देने के लिए क्या करता है, प्रोत्साहित करता है। अगला आप लोगों का है खेल पर आधारित दो शिक्षण विधियों के नाम। तो खेल पर आधारित दोस्तों एक तो पहली आप लोगों का खेल विधि हो जाएगी, एक आप लोगों का खेल विधि हो गई जिसे हेनरी कोल्डवेल कुक ने किया था। इसके बाद किंडर गार्डन हो जाएगा, पियाजे हो जाएगा, पेस्टालॉजी आपको कई हो, हो जाएंगी दोस्तों खेल विधि। पर्यटन विधि का प्रयोग किन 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 विषयों के शिक्षण हेतु लाभप्रद है दोस्तों। पर्यटन विधि का प्रयोग, पर्यटन का मतलब घूमना होता है दोस्तों, तो भ्रमण के लिए आप बोल सकते हैं कि भूगोल सब्जेक्ट आप लोगों का हो जाएगा, इतिहास भूगोल, इसके बारे में आप लोग लिख सकते हैं दोस्तों। आ, प्रयोग प्रदर्शन विधि सर्वाधिक किस विषय में उपयोगी है दोस्तों? देखिए प्रयोग प्रदर्शन, तो प्रयोग सबसे ज़्यादा किस में होता है आप लोगों का, साइंस में होता है, तो आप लोग विज्ञान लिख सकते हैं दोस्तों। क्या हो जाएगा आपका, विज्ञान हो जाएगा। अगला है सूक्ष्म शिक्षण को परिभाषित कीजिए दोस्तों। तो सूक्ष्म शिक्षण क्या होता है दोस्तों? सूक्ष्म शिक्षण का मतलब होता है दोस्तों कम समय में दोस्तों, कम समय का शिक्षण दोस्तों, जिसमें जो होता है छात्र अध्यापकों में एक एक करके शिक्षण कौशल का ज्ञान कराया जाता है, मतलब धीरे धीरे एक एक चीज़ों पर उस पर क्या किया जाता है, उसके बारे में बताया जाता है दोस्तों। अगला आप लोगों का क्वेश्चन है हो गया शिक्षण कौशल की एक परिभाषा आप लोगों का हो गया। आ, नहीं सूक्ष्म शिक्षण, शिक्षण कौशल की एक परिभाषा क्या है दोस्तों? तो आप बोल सकते हैं दोस्तों शिक्षण कौशल का अर्थ दोस्तों शिक्षण कार्य में कुशलता, बस सिंपल बात बोल सकते हैं। शिक्षण कौशल का तात्पर्य शिक्षण काल में कुशलता से है। भाई टीचर अपनी कार्य कार्य कुशलता, शिक्षण कुशलता को हमेशा बढ़ाता रहता है। उसके सांपट कौशल के किन्हीं दो घटकों के नाम लिखिए दोस्तों। पहला दोस्तों कि अक्षर क्या होना चाहिए आपका, सांपट कौशल में सीधे होना चाहिए दोस्तों। दो अक्षरों के बीच में जो होता है पर्याप्त जगह होनी चाहिए। तीसरा, लिखावट का प्रत्येक अक्षर दोस्तों अलग अलग और स्पष्ट होना चाहिए। ये श्यामपट्ट कौशल का घटक है दोस्तों। स्पष्टीकरण युक्ति से आप क्या समझते हैं दोस्तों? स्पष्टीकरण युक्ति का मतलब होता है दोस्तों आ, बोल सकते हैं विषय वस्तु को सरल बनाकर विद्यार्थियों के समक्ष प्रस्तुत करना और उस उसे ग्रहण करने योग्य कौशल को दोस्तों बनाना, मतलब कि विद्यार्थियों के मतलब जो समक्ष दोस्तों आ, कोई भी जो आप युक्ति करें वो क्या हो, एकदम सरल हो और स्पष्ट तरीके से हो दोस्तों। तो ये आप लोग बोल सकते हैं स्पष्ट। ये सब सभी आपका थ्योरेटिकली था, अपने आप भाषा में आप लोग लिख सकते थे। अब आप लोगों का लघु उत्तरीय प्रश्न क्या क्या पूछा गया था दोस्तों, शिक्षा में मानचित्र और चार्ट की उपयोगिता को स्पष्ट कीजिए, संप्रेषण के प्रकारों का वर्णन कीजिए, क्रियाशीलता के सिद्धांतों की विवेचना कीजिए, शिक्षण एवं प्रशिक्षण में अंतर बताइए, उपचारात्मक शिक्षण को स्पष्ट कीजिए, सूक्ष्म शिक्षण की प्रक्रिया को समझाइए, बहुक्षेत्रीय शिक्षण से क्या अभिप्राय है, कथन युक्ति को स्पष्ट कीजिए, शिक्षण में अभिप्रेरणा का सिद्धांत से क्या आशय है, अपेक्षित अधिगम स्तर की संकल्पना क्या है। तो ये सभी आपके दोस्तों प्रश्न हो, हो गए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। चैनल पर नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। जिसे आज आप लोगों का दोस्तों पेपर आउट जो वीडियो मैंने बनाया है मैथ का, उसे आप लोग जरूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को दोस्तों हेल्प मिलेगी। क्योंकि इससे पहले second semester, third semester, fourth semester के जो आप लोगों के एग्जाम हुए हैं उसमें बहुत से क्वेश्चन फंसे हैं। सेकेंड सेमेस्टर में आप लोगों के एटीन में लगभग आपका फिफ्टीन से सिक्सटीन क्वेश्चन थे, थर्ड में आपका नाइन से नाइन से टेन क्वेश्चन थे और आपका फोर्थ में शायद इलेवन या ट्वेल्व क्वेश्चन थे। तो उसी तरीके से आप लोगों को उम्मीद है कि फर्स्ट सेमेस्टर में भी अगर ईश्वर ने चाहा तो फंसेगा ही दोस्तों। तो इस तरीके से आप लोगों का पेपर का कंप्लीट मैंने सोल्यूशन दे दिया। चैनल पे आप सभी नए होंगे सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।